जुलाई से धीरे धीरे तोहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर्णे मा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंदरा अगस्त आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास में आएगी गनेश चतुर्थी आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बिवु हैं नवरात्री हैं दुर्गापूजा है दशारा है दिपावली हैं छठी महिया की पूजा है तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार अब दिवाली और छठ पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महिया कराया जाएगा और साथ ही प्रत्येक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवश्यक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़ करके कहीं और जाते हैं किसी और राज्य में जाते हैं साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही है तो इसका स्वरे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है पहला हमारे देश के महंतिक किसान हमारे अन्नदेता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वज़े से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्न भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है आपने इमानदारी से टैक्स भरा है अपना दाईत्व निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स पेयर का रुदे से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं उन्हें नमन करता हूं साथियों आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे हम गरीब पीडीत शोसीत वंचीत हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहतियाद बरते हुए एकनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे हम आत्मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे इसी संकर्प के साथ हम 130 करोड देश्वासियों को मिल जुल करके संकर्प के साथ काम भी करना है आगे भी बढ़ना है फिर से एक बार मैं आप सब से प्रांसना करता हूँ आपके लिए भी प्रांसना करता हूँ आप से आंगरह भी करता हूँ आप सभी स्वस्त रहिए दोग गज की दूरी का पालन करते रहिए गमच्छा, फेस कवर, मांस ये हमेशा उप्योग कीजिए कोई लापरवाही मत बरती है इसी आगर इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हैं दन्यवाद कामनाई उता हैं भी कोई रभन कि कामनाई इसी कामनाई देल जबादा बहुत बहुत और बहुत ÉERS